हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आ चुके हैं। राज्य की कुल 90 विधानसभा सीटों में से बीजेपी को 48, कांग्रेस को सैंतीस, इंडियन नेशनल लोकदल को दो और निर्दलीय उम्मीदवारों को तीन विधानसभा क्षेत्रों में जीत मिली है। मतदान के बाद आए विभिन्न एग्जिट पोल में हरियाणा कांग्रेस को बहुमत मिलने की संभावना जताई गई थी, लेकिन नतीजे बीजेपी के पक्ष में आए। बीजेपी को पूर्ण बहुमत हासिल हो गया और वो सरकार बनाने जा रही है। हरियाणा में सत्ता विरोधी लहर के बावजूद कांग्रेस असफल क्यों हुई? इतना ही नहीं, अब उन नेताओं का क्या होगा जो हरियाणा की हवा का रुख पहचान ही नहीं पाए। वैसे राजनीति में सारा खेल टाइमिंग का होता है। कई बार आपके डिसीजन की टाइमिंग इतनी सटीक होती है कि लोग आपकी तारीफ करते हैं और आपके वारे नारे हो जाते हैं, लेकिन कई मौकों पर यही टाइमिंग गड़बड़ा जाती है और आप मुंह की खा लेते हैं। हरियाणा विधानसभा चुनाव में भी कुछ ऐसा ही हुआ कुछ लोगों के साथ। चुनाव के नतीजे आने के बाद पूर्व सांसद अशोक तंवर, पूर्व सांसद बृजेंद्र सिंह और पूर्व मंत्री रहे रणजीत चौटाला का हाल भी कुछ ऐसा हो गया। इन तीनों नेताओं को लगा कि चुनाव से ठीक पहले बीजेपी को बाय बाय कहना फायदेमंद होगा। उन्होंने वैसा ही किया। हालांकि उन्होंने इस दौरान जो फैसला लिया, उन्होंने सोचा कि टाइमिंग के हिसाब से ये सबसे सटीक साबित होगा, लेकिन जब परिणाम आए तो वो उनकी उम्मीदों पर पानी फेर गए। आपको बता दें कि चुनावी रण में भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी शैलजा के बीच खींचतान को देखते हुए कांग्रेस ने अशोक तंवर पर बड़ा दाव खेला। अशोक तंवर एक समय पर कांग्रेस के कद्दावर नेताओं में से एक थे। एक समय तो वो हरियाणा कांग्रेस के अध्यक्ष भी थे। कहा जाता है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा से टिकट बंटवारे को लेकर हुए विवाद के बाद ही तंवर ने कांग्रेस का साथ छोड़ दिया था। तंवर कुछ समय के लिए ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी में चले गए थे और इसके बाद वो आम आदमी पार्टी में भी गए, लेकिन जब टीएमसी और आम आदमी पार्टी में भी कुछ ज्यादा बात नहीं बनी तो तंवर बीजेपी में वापस आ गए। बीजेपी ने उन्हें मौका दिया और मौजूदा सांसद सुनीता दुग्गल का टिकट काटा और सिरसा से चुनाव लड़वा दिया। सिरसा से तंवर भाजपा के टिकट पर लड़ने के बावजूद भी कुमारी शैलजा से हार गए। जब विधानसभा चुनाव सामने आया तो तंवर को लगा कि ये सही टाइम है, दोबारा से कांग्रेस के साथ हो जाते हैं। उन्होंने बीजेपी को छोड़ा और कांग्रेस को थाम लिया। ऐसा कहा जाता है कि तंवर को उम्मीद थी कि इस बार सूबे में कांग्रेस की ही सरकार बनने जा रही है और यही सही टाइमिंग है पाला बदलने का, लेकिन ये उन पर ही भारी पड़ गया। अशोक तंवर की तरह ही हिसार के पूर्व सांसद बृजेंद्र सिंह भी अपनी टाइमिंग की वजह से न इधर के रहे न उधर के। बृजेंद्र सिंह लोकसभा चुनाव के दौरान हिसार से टिकट कटने की आशंकाओं के बीच कांग्रेस में शामिल हो गए थे, लेकिन कांग्रेस ने उन्हें ना तो हिसार से और न ही सोनीपत से टिकट दिया। आपको बता दें कि बृजेंद्र सिंह के परिवार का बीजेपी से पुराना नाता रहा है, चाहे बात उनके पिता बीरेंद्र सिंह की करें या फिर उनकी मां प्रेमलता की या फिर खुद बृजेंद्र सिंह की। इन सभी को राजनीतिक ऊंचाइयों तक पहुंचाने में बीजेपी ने ही सबसे अहम भूमिका निभाई। लेकिन जब बृजेंद्र सिंह को लगा कि इस बार राज्य में सत्ता परिवर्तन हो सकता है तो उन्होंने अपनी पुरानी पार्टी का साथ छोड़ दिया और कांग्रेस का हाथ थाम लिया। अब उचाना से बृजेंद्र सिंह की हार उनके ही राजनीतिक घाटे का सौदा साबित हो सकती है।
इसी के साथ रणजीत सिंह चौटाला भी हरियाणा विधानसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी से बगावत करने वाले नेताओं में शामिल हो गए। रणजीत सिंह चौटाला तो सैनी सरकार में बीजेपी मंत्री भी रहे, लेकिन जब चुनाव नज़दीक आया और बीजेपी ने उन्हें रानिया से टिकट देने से इनकार कर दिया तो वो नाराज़ हो गए और पार्टी से ही बगावत कर बैठे। अब बड़ा सवाल ये है कि गलती तो हो गई इन तीनों नेताओं से, अब इनके पास ऑप्शन क्या है? पाँच साल और इंतज़ार करने का या फिर दोबारा से पैर पकड़कर माफ़ी मांगना और भाजपा में वापस हो जाना। आपके हिसाब से इन्हें क्या करना चाहिए? राजनीतिक खबरों के लिए देखते रहिए हैशटैग भारत।